नमस्कार, आप देख रहे हैं Ek news24 और मैं हूं मधुबाला आपके साथ। कभी खुद बन जाते सीएम तो कभी पत्नी को बना देते हैं सीएम। वहीं आपको बता दूं कि अब बेटे बेटी को राजनीति में सेट करने जा रहे हैं lalu prasad yadav। जी आपको बता दूं, नीतीश कुमार एक जनसभा को संबोधित करते हुए एक बार फिर से लालू परिवार को निशाने पर ले लिया। लालू प्रसाद पर तीखा हमला बोला Nitish Kumar ने। Nitish Kumar ने lalu prasad yadav पर क्या-क्या बयान दिया है, क्या-क्या बयानबाजी किया है, क्या-क्या बोला है, मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। पूर्वी चंपारण के केसरिया में भाजपा प्रत्याशी राधा मोहन सिंह और शिवहर संसदीय क्षेत्र के बैरगनिया में जदयू प्रत्याशी लवली आनंद के लिए चुनावी सभा को संबोधित करते हुए उन्होंने राजद और lalu prasad yadav के परिवारवाद पर जोरदार हमला किया है। उन्होंने कहा कि पति पत्नी की सरकार ने बिहार को बदहाली की ओर ढकेल दिया था। पहले खुद सीएम बने, फिर पत्नी को बना दिया, अब बेटे बेटी को सेट करने में लगे हैं। सीएम ने नरेंद्र मोदी को तीसरी बार प्रधानमंत्री बनाने के लिए राधा मोहन सिंह व लवली आनंद को वोट देने की अपील की है। बिहार में चार चरणों के लोकसभा चुनाव संपन्न हो चुके हैं। पांचवें चरण के लिए बीस मई को वोटिंग होने वाली है। जी आपको बता दूं, चुनावी जनसभा में जुटी भीड़ को संबोधित करते हुए मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने उनकी सरकार द्वारा किए गए विकास कार्यों को भी गिनाया। उन्होंने कहा कि हमने बिहार के सभी गांवों को पक्की सड़क से जोड़ा, पूरे प्रदेश में सड़कों, पुल, पुलियां और नालों का जाल बिछाया। बिहार का विकास कर देश में बिहारियों को सम्मान दिलाया। इससे राज्य के गांवों का भी विकास हुआ। आपको ये भी बता दें कि नौ नौ बच्चे पैदा करने वाले पर भी लालू प्रसाद पर निशाना साधा है Nitish Kumar ने। नीतीश ने बिना नाम लिए कहा कि नौ नौ बच्चे पैदा करने वाले कभी खुद मुख्यमंत्री बन जाते हैं तो कभी पत्नी को बना देते हैं, कभी बेटे बेटियों को राजनीति में सेट करने में लगे रहते हैं। सीएम ने कहा कि हमने कभी परिवार की बात नहीं की, समूचा बिहार मेरा परिवार है। उन्होंने कहा कि एक दौर था जब शाम ढलने से पहले लोग घरों में कैद हो जाते थे। दो हज़ार पाँच में जब हमने भाजपा के सहयोग से सत्ता संभाली तो सबसे पहले विधि व्यवस्था को ठीक किया। मुख्यमंत्री ने कहा कि अब हम उन लोगों के साथ कभी नहीं जाएंगे, कभी वापस मुड़कर नहीं देखेंगे। भाजपा से हमारा पुराना रिश्ता है। सीएम ने कहा कि जाति आधारित गणना हमने कराई, लेकिन विपक्षी पार्टियां श्रेय लेने में जुटी है। बिहार की जनता सब कुछ समझ रही है। उन्होंने कहा कि हमारी सरकार ने सड़क, बिजली, पानी, स्वास्थ्य सुविधा और शिक्षा समेत तमाम क्षेत्रों में बेहतर काम किया है। बालिका शिक्षा व महिलाओं के लिए बालिका शिक्षा व महिलाओं के लिए किए गए कार्यों को भी उन्होंने गिनाया। सीएम ने कहा कि पंचायत व नगर निकायों में महिलाओं की अच्छी भागीदारी सुनिश्चित है।
मुख्यमंत्री ने कहा कि विश्व बैंक से कर्ज लेकर जीविका से एक करोड़ इकतीस लाख महिलाओं को जोड़कर स्वरोजगार मुहैया करवाया, आठ हजार कब्रिस्तानों की घेराबंदी कराई, एक हजार कब्रिस्तान की घेराबंदी और होनी है। 2015 में मंदिरों की चार दीवारी का काम भी हो रहा है। मां सीता की जन्मस्थली पुनौरा धाम का तेजी से विकास जारी है। सीतामढ़ी में 515 करोड़ की लागत से मेडिकल कॉलेज बन रहा है। इंजीनियरिंग कॉलेज, महिला ITI college, Belsand ITI college खोले जाएंगे। केसरिया की सभा में प्रदेश भाजपा अध्यक्ष सम्राट चौधरी ने कहा कि मोदी व नीतीश के नेतृत्व में बिहार और देश का तेजी से विकास हो रहा है। 2014 के बाद मोदी सरकार ने चार करोड़ इक्कीस लाख लोगों को पक्का मकान दिया है। मंत्री हरि सहनी ने कहा, खुद को सन ऑफ मलाह करने वाले ने भी एक भी टिकट मलाह को नहीं दिया। उन्होंने कहा कि अंग्रेजों के जमाने से जलकरों पर मलाहों का अधिकार था। मुकेश सहनी मंत्री बने तो व्यवस्था को समाप्त कर ओपन डॉक सिस्टम बना दिया। तो जैसा कि आपने सुना, Nitish Kumar ने एक बार फिर से तीखा हमला बोला है लालू परिवार पर, परिवारवाद को लेकर सवाल उठाया है। और यहां तक आपको ये भी बता दूं कि Nitish Kumar का साफ तौर पर कहना है कि lalu prasad yadav खुद सीएम बनते हैं, अपनी पत्नी को भी बनाते हैं, अपने यहाँ तक कि अब अपने बच्चों को भी जोड़ चुके हैं। यहाँ तक आपको देखने को भी मिल रहा है कि इस चुनावी संग्राम में लालू परिवार से दो बेटे और दो बेटियां चुनावी मैदान में उतारे गए हैं। इसी पर Nitish Kumar का पूरा निशाना लालू परिवार पर है। और आपको ये भी बता दूं कि Nitish Kumar ने जनसभा को संबोधित करते हुए वो दिन याद दिलाए हैं, लालू परिवार के याद दिन याद दिलाए हैं, जो lalu prasad yadav जो 15 सालों का उनको मिला था बिहार की जनता के लिए काम करने के लिए, उस बीच का याद दिलाया है Nitish Kumar ने कि बिहार के लोग कितने डरते थे, 5 बजे शाम के बाद बाहर निकलना मुश्किल था, लेकिन जब से Nitish Kumar आए तो Nitish Kumar बिहार में बहुत ही ज्यादा विकास किया। और यहाँ तक आपको ये भी बता दूं कि Nitish Kumar ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का भी तारीफ किया है और कहा है कि मैं भाजपा से बहुत पहले से जुड़ा हुआ हूं, भाजपा के साथ मेरा कोई दुश्मनी नहीं था और ना कभी रहेगा। और यहां तक आपको ये भी बता दूं कि Nitish Kumar का ये भी कहना है कि मैं अब कभी पलटकर आरजेडी की तरफ नहीं जाऊंगा, ऐसा Nitish Kumar ने बयान दिया। बाकी इन सब मुद्दे पे आप सबकी क्या राय कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बता दीजिएगा। फिलहाल इस वक्त की खबर में इतना ही और ऐसे ही तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Ek News24। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही हमारे YouTube चैनल ek news24 को सब्सक्राइब करें। यदि आप हमारे फेसबुक पेज को देख पा रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को फॉलो करें। धन्यवाद।